तो नमस्ते परणाम आप सब कैसे हैं आसा करते अच्छे होगे बस्थ होगे और आज हम एक ब्लॉग बनाने जा रहे हैं तो इस ब्लॉग में आप एंड तक बने रहेगा और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दिजेगा और कमेंट भी करिएगा सपूर्ट करिए हम लोग को हमारा चैनल और आगे बढ़े तो चलिए आज का इस ब्लॉग को इस ब्लॉग को इस्टार्ट करते हैं आज हमारा घर निख सकते हैं वह दिवानिक के लिए लाइट्स लगी हैं वहाँ पर यहां पर बहुत जवाज हो रही है तो देखिए हमारा पूरा घर यहीं है बाहर से ऐसा ही दिखता है कि अगर प्रफना चलिए यहां का तो व्यू भीव आपको दे दिया अब आगे का भी देते हैं तो चलिए दोस्तों आगे बारते हमारा खेत दिखाता हूं मैं आपको यही है हमारा खेत आगे चेट दिख रहा है यही कि देखे कितने में यह एक ठोगा है यह एक ठोड़ा सुगा है और यह जो दिखते हैं अपने गहर के अंदर जो काम कर रही है यानि कि मेरी मुम्मी से मिलाते है आप सबी को वरतन हो रही है तो चलिए तो दोस्तों यहीं पर मेरी मुम्मी यह बरतन होकर बरतन सेहार रही है इसे देख सकते हैं नहीं है लो कर दो फोड़ा सा अब देखिए वर्तन लिपा रहा है लिपाता है नहीं खाना होना बन गया है खा उली है सबी और यहां पर देख सकते हैं कि दिखिए अपना रूम सजाए है लाइट से बाहर पिला और यहां पर यह सब कहां वाला इस्टाइल है देशी जुगार है इसको देशी जुगार हूँ पर जिसके गर गैस ना हो देखिए वहां पर एक ठोग इस्पेसल गैस रखा है उख का पती या फिर लकड़ी जरा कर उसमें खाना बनता है यह है देशी जुगार है देशी बरतन काला ना होने के लिए देखिए एक भी बरतन काला नहीं हुआ हो भी जाता है तो मम्मी मेरी का गड़ देती है करती है साप नहीं होगा कैसे नहीं होगा है इसको होना ही पड़ेगा ना भाब हुआ है आईए अपने घर का भी एक बार आपको व्यू दिखा देते हैं देखिए यहां पर हम ना आते हैं और यहां पर खाना बनता है अमारा देखिए अच्छे घर थोड़ा साप सुतरा करने में लगी है मम्मी और यह देखिए हमारे लूम और यह हमारा बेड कई जन लाइब में आते हैं तो बेड दिखाने के लिए करते हैं तो देख लिजिए यही है हमारा बेड देख लिजिए और वाहां पर भगवान जी रखे ने देखिए यहां पर सारह अभी तो सजी जाएगा अभी साफ होई जाएगा ना यह देखिए किचन यहां से कीचन का जमीन है यहां से यहां से गया है यह रूम का दुवार और यहां पर है हमारे नहाने वाला सिस्टम पूरा जो जो गाव में रहते होंगे उनको तो बताना पर नहीं पड़ेगा वो समझी जाते होंगे कि क्या-क्या है सारा समान लेकिन जो सहर से जुड़ते हैं उनके लिए बता देते हैं देखिए यहां पे बरतन सज गया है एक दम एक के उपर एक पर खाना मनाने वाला यह भी अभी साफ हो जाएगा अब देखिए अपना बरतन इस्टेंड है पूरा यहीं पर बरतन सज जाता है एक दम देखिए जैसे भी साफ करो लेकिन सुबह गंदा जरूर हो जाता है खाना बनाने के चक्कर में देखिए उसाफ हो रहा है और यहां से भी आपको दिखा जेते हैं सब सीच यहां पर यह सारा है जैसे मैं बता रहा था आपको बोरिंग है हमारा उसी का यह सेक्षन है यह सेक्षन आप जानते होंगे कि क्या सेक्षन होता है क्या बोरिंग होता है और देख सकते हैं आप बहुत अच्छा है तो चली रूम में देखिए हमारा बेड सजा कर रखाया है हो गया साफ देखिए साफ हो गया देखिए तो देखिए वहां पर मम्मी अब जा रहे यह वासिंग मसीन में कपड़ा धोने और वासिंग मसीन लिए नहीं लगा है मेरा स्कूल ड्रेस्बी दो देना में तो मम्मी अभी सभी का कपड़ा दोएगी साफ करकर मेरा अपना स्कूल ड्रेस्बी देता हम दोने के लिए मां यह बल्ट निकाल लोगी कैमरा पकड़ोंगी मतलब मोबाइल पकड़ोंगी देखिए अब जाएगा इसमें पानी और स्टार्ट हो जाएगा मसीन अपना कपड़ा दूल के तयार मेरें भी जाएगा कर दूल के हैर ह tv जब जाएगा तयल को है खेवाल खुनार खुनार ठीक है तब मिलते अगले ब्लाग पर और अगले चैनल पर तक तक के लिए टाटा बाई बाई सी यू ममी बाई कर दो बाई